हे नमस्कार दोस्तों, welcome back to junior engineer civil academy. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सोम का लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे सिंपल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन के बारे में। इससे पहले समझ लेते हैं कुछ बेसिक से फंडामेंटल्स जिनकी जानकारी हमको होनी चाहिए। सबसे पहले समझते हैं फोर्स क्या होता है, what is the force. Force वो होता है जो भी किसी मूवी, मूविंग बॉडी को रेस्ट में ले आए, फिर रेस्ट हुई बॉडी को मूव कर सके। एग्जाम्पल के लिए मैं मान लेता हूँ ये मार्कर है, ये रेस्ट में मैं फोर्स ला के इसको मूव करा सकता हूँ। और अगर मान लूँ कि ये मार्कर है, ये मूव हो रहा है, तो मैं इसको फोर्स ला के रेस्ट में ला सकता हूँ। ओके, तो ये होती है फोर्स की टेंडेंसी। अब बात करते थे कि स्ट्रेस क्या होती है, तो स्ट्रेस समझ लेते हैं। It is the internal resisting force upon cross sectional area. Internal resisting force यानी अंदर से बॉडी का जो फोर्स लगाती है बॉडी खुद का, उसको बोलते हैं हम लोग stress. Okay, internal resisting force, जैसे कि मैं मान लूं कि ये बॉडी है, अब मैं इसको यूं ट्विस्ट करा रहा हूं, और जब मैं इसको ट्विस्ट कर रहा हूं तो मुझे पावर लगानी पड़ती है। पावर क्यों लगानी पड़ती है? पावर इस वजह से लगानी पड़ रही है कि जितना मैं पावर लगा रहा हूं उतना ही पावर अंदर से बॉडी भी लगा रही है, और जितना पावर अंदर से बॉडी फोर्स लगा रही है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रेस, यानी internal resisting force upon area, जिस एरिया पे ये अप्लाई कर रहा हूँ। अब मैं बात कर रहा हूँ कि स्ट्रेन क्या होती है, तो स्ट्रेन का सिंपल सा फॉर्मूला है चेंज इन डायमेंशन। डायमेंशन कौन सी हो सकती है, डायमेंशन कौन सी हो सकती है, ये भी बात आती है हमारे दिमाग में भाई कि डायमेंशन कौन सी हो सकती है। तो डायमेंशन हो सकती है अपनी लेंथ, ठीक है, और थिकनेस, इनको ध्यान से रखना, इनके बारे में मैं अभी और डिटेल में बात करूंगा, एंड वॉल्यूम। तो डायमेंशन से मतलब है यहाँ पे चेंज इन लेंथ, ठीक है, चेंज इन थिकनेस है, चेंज इन वॉल्यूम, यानी कि जब जब चेंज होगा तो उस चेंज अपॉन ओरिजिनल। अब मैं इसकी थिकनेस की बात कर देता हूँ, लंबाई की बात कर देता हूँ, यहाँ पे लंबाई ली हम लोगों ने एग्जाम्पल के लिए, तो चेंज इन डायमेंशन क्या होगा, चेंज इन डायमेंशन, चेंज कितना हुआ, डेल्टा एल, डेल्टा एल ही तो बढ़ गई है, हमें टोटल नहीं लेनी है, चेंज लेना है। और चेंज क्या होता है, चेंज होता है फाइनल माइनस इनिशियल, अंतिम माइनस प्रारंभिक। फाइनल कितना था, L plus delta L, initial कितना था, एल, एल से एल कैंसिल हो गया, क्या बचा, डेल्टा एल। तो चेंज इन डायमेंशन कितना हुआ, डेल्टा एल। ओरिजिनल कितनी थी, पहली प्रारंभिक कितनी थी, एल बाय एल। ओके, यहाँ पे एरिया नहीं लेते हम लोग स्ट्रेन में, ध्यान रखना इस बात को दिमाग से निकाल देना। बच्चों के दिमाग में रहता है कि लंबाई है, चौड़ाई है, वॉल्यूम भी है, तो एरिया भी होगा, एरिया नहीं होता, ध्यान रखना। मैं बात कर देता हूँ कि ये स्ट्रेस क्यों लगती है। अगर मैं आपसे पूछूं स्ट्रेस क्यों लगती है, internal resisting force, but resisting force यानी कि विरोध, रेजिस्ट का मतलब सीधा आता है, हिंदी में बोलते हैं इसको विरोध। और विरोध किसका किया जाता है, आप सरकार में भी किसका विरोध करते हैं, कोई नए बिल आता है तब विरोध करते हैं, जो बदलाव होता है उसका विरोध करते हैं। तो विरोध किसका होगा, स्ट्रेन का। तो विरोध किसका होगा भाई मेरे, इस चेंज का जो चेंज हो रहा है उसका विरोध करेंगे, यानी कि स्ट्रेन का विरोध करेंगे। सीधी बात आती है कि स्ट्रेस विरोध करती है। इससे समझ में आता है हमको कि स्ट्रेस किसको रजिस्ट करती है, स्ट्रेन को, यानी कि फोर्स लगाने पर स्ट्रेस नहीं स्ट्रेन जनरेट होती है, क्योंकि रजिस्ट करने से पहले क्या चाहिए, उसको स्ट्रेन चाहिए। जब स्ट्रेन होगी तभी तो स्ट्रेस होगी, अगर उसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा तो विरोध किस बात का, जब बदलाव होगा तभी तो विरोध होगा। यानी कि फोर्स लगाने के बाद उसमें स्ट्रेन जनरेट होती है, उसके बाद उसमें स्ट्रेस जनरेट होती है। ओके, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा आपको। रजिस्ट, रजिस्ट यानी विरोध करना, विरोध किसका होगा, बदलाव का। बदलाव यानी कि स्ट्रेन, यानी कि स्ट्रेस स्ट्रेन का विरोध करती है, यानी कि फोर्स लगाने पे पहले स्ट्रेन होती है और स्ट्रेन को रोकने के लिए स्ट्रेस होती है। ओके, तो आपको क्लियर हो गया वो कॉन्सेप्ट जो समझाना चाह रहा था, मेरा ट्राई था जो समझाने के लिए आपको कि स्ट्रेस का कॉन्सेप्ट और स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट। अब इनके क्लासिफिकेशन किस तरह सिंपल वे में हम लोग समझ सकते हैं। देखिए आप लोग, जिस तरह हम लोग फोर्स पढ़ेंगे, जैसा फोर्स होगा वैसी स्ट्रेस होगी, है ना, और वैसे स्ट्रेस के कारण जो स्ट्रेस होगी वो किसके कारण होगी, स्ट्रेन के कारण। यानी कि फोर्स से पहले स्ट्रेन होगी और स्ट्रेस होगी, यानी कि ये तीनों एक ही टाइप के हैं, जैसे फोर्स वैसी स्ट्रेस और वैसी स्ट्रेन। ओके, तो अब, अब हम तीनों के बारे में वन बाय वन पढ़ लेते हैं। यहाँ पे अपनी स्ट्रेस क्या है, यहाँ पे स्ट्रेस क्या है, तो ये जो एरो एरो शो कर रहे हैं मैंने यहाँ पे, ये स्ट्रेस है, तो फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं। देखा हमने, फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं, देख लिया आप लोगों ने। अगर मैं, अगर मैं फोर्स की टेंडेंसी ये ना करके अगर यूँ कर दूँ, अगर मैं फोर्स यूँ ना करके फोर्स की टेंडेंसी यूँ कर देता हूँ और कंप्रेसिव कर देता हूँ, इस तरह एरो दिखा देता हूँ, तो स्ट्रेस किस तरह लगेगी, तो स्ट्रेस बाहर की ओर लगेगी इस तरह, तो एरो के साइन चेंज हो जाएगी। स्ट्रेस हमेशा फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है। ओके, तो अब वन बाय वन इनके बारे में बात करते हैं, क्लासिफिकेशन या फिर types of force, types of stress and types of strain. अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ फोर्स की। टाइप्स ऑफ फोर्सेस, ठीक है। पहला होता है हमारा नॉर्मल, या फिर बोलते हैं हम इसको डायरेक्ट फोर्स, डायरेक्ट फोर्स। दूसरा होता है आपका शेयर फोर्स, शेयर फोर्स। अब मैं एक बॉडी ले लेता हूँ आपको समझाने के लिए। एक बॉडी ले ली हम लोगों ने इस तरह, ओके, थ्री डी बॉडी मान रहे हैं।
नॉर्मल यानी कि 90 डिग्री। अब मैं बोर्ड पे इस तरह मार्कर से फोर्स लगा रहा हूँ, फोर्स लगा रहा हूँ अपने हाथ में इस तरह फोर्स लगा रहा हूँ, तो ये फोर्स और जिस सरफेस पे ये काम कर रहा है उन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री। नॉर्मल का मतलब होता है हिंदी में लंबवत, लंबवत यानी 90 डिग्री, यानी कि जो फोर्स सरफेस से 90 डिग्री पे काम करेगा वो नॉर्मल फोर्स, और शेयर फोर्स यानी कि जैसे मैं डस्टर से अभी बोर्ड को क्लियर करूँ, ऐसे साफ करूँ, तो इसकी सरफेस और बोर्ड की सरफेस के बीच में कितना एंगल लग रहा है, 0 डिग्री, क्योंकि ये आपस में शेयर कर रही हैं, बट रही हैं। जैसे आप चाकू से काटते हैं ना, तो सेब को काटोगे तो आपको सेब की जो लेयर कट रही है और चाकू जिस लेयर में जा रहा है उन दोनों के बीच में कितना एंगल होता है, 0 डिग्री। यानी शेयर फोर्स का काम कितने पे करता है, सरफेस से 0 डिग्री पे। अब नॉर्मल फोर्स कैसा हो सकता है, टेंसाइल और कंप्रेसिव दोनों हो सकता है, ध्यान रखना। कैसा हो सकता है ये, ये टेंसाइल भी हो सकता है, ओके, और कंप्रेसिव भी हो सकता है। टेंसाइल यानी लंबाई बढ़ाएगा, अभी हमने समझा है, यानी कि पॉजिटिव लेंगे इसको, और कंप्रेसिव घटाएगा, इस वजह से इसको हम लोग नेगेटिव लेंगे। अब हम इसको समझते हैं, इसमें हम इसकी लंबाई मान लेते हैं एल, चौड़ाई मान लेते हैं यहाँ पे हम लोग बी, और हाइट मान लेते हैं यहाँ पे इसकी एच। अब मैं अलग अलग सरफेस पे अलग अलग टाइप के फोर्स लगाता हूँ। अब मैं यहाँ पे लगाता हूँ एफ वन फोर्स, ओके, तो इसकी सरफेस से ये कितना एंगल बनाना, 90 डिग्री, ठीक है। लेकिन इसकी डायरेक्शन कैसी है, एरो बाहर की ओर है, बाहर की ओर है तो कौन सा हो गया ये, टेंसाइल हो गया। अगर एरो बाहर की ओर है तो ये कौन, कौन सा फोर्स हो गया, टेंसाइल हो गया, लंबाई बढ़ाएगा। अगर मैं यहाँ पे फोर्स लगा देता हूँ अंदर की ओर, मान लीजिए मैं फोर्स लगा देता हूँ अंदर की ओर, तो ये यहाँ से कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री, ठीक है। लेकिन एरो कहाँ पे है, अंदर की ओर है एरो, यानी दबा रहा है, यानी कंप्रेसिव है, तो ये कौन सा हो गया यहाँ पे, कंप्रेसिव। कौन सा हो गया यहाँ पे, कंप्रेसिव, ठीक है। तो यहाँ पे जो एफ वन है और एफ टू वो दोनों कौन से नॉर्मल या फिर डायरेक्ट फोर्स, यानी 90 डिग्री पे काम कर रहे हैं सरफेस से जिस पर वो लग रहे हैं। और वही मैं बात कर देता हूँ, अगर मैं इस सरफेस पे एक फोर्स इस तरह लगा देता हूँ, ठीक है, इस तरह एक फोर्स लगा दिया, ये एफ थ्री मान लिया, लेकिन ये तो इसके पैरेलल है, ये तो इसके पैरेलल है इस तरह, ओके, पैरेलल है यानी कितना एंगल बनाना है, 0 डिग्री। तो ये कौन सा फोर्स हो गया अपना, शेयर फोर्स। ये कौन सा फोर्स हो गया अपना, शेयर फोर्स। तो आपको क्लियर हो गया नॉर्मल फोर्स और शेयर फोर्स में difference. Normal force 90 degree angle बनाएगा सरफेस से जिस प्लेन पे वो काम करेगा, और शेयर फोर्स 0 डिग्री एंगल बनाएगा जिस प्लेन पे वो काम करेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं बोर्ड पे इस तरह हाथ स्लिप कराऊं तो कौन सा हो गया, शेयर, 0 डिग्री बनना है तो शेयर फोर्स। अगर मैं मार्कर से इस तरह मारूं तो कितना एंगल बना रहा है, ये 90 डिग्री बनना है, देखिए 90 डिग्री बनना है तो ये नॉर्मल फोर्स हो गया। अब जैसा फोर्स होगा वैसी स्ट्रेस और स्ट्रेन जनरेट होगी, तो पढ़ लिया हम लोग। तो हम लोग पढ़ते हैं अब स्ट्रेन के बारे में, टाइप्स ऑफ फोर्स अब पढ़ेंगे।
टाइप्स ऑफ स्ट्रेस, ठीक है। तो पहली मानते हैं हम लोग नॉर्मल स्ट्रेस, ठीक है। पहले क्या लेंगे, नॉर्मल स्ट्रेस। तो नॉर्मल स्ट्रेस क्या होगी, नॉर्मल फोर्स अपॉन एरिया। भाई नॉर्मल जैसी स्ट्रेस की बात करेंगे वो उस फोर्स के कारण तो जनरेट होगी, तो हमें फोर्स वही लेना है जो स्ट्रेस होगी। नॉर्मल फोर्स ले रहे हैं, नॉर्मल स्ट्रेस ले रहे हैं सॉरी, तो कौन सा फोर्स लेंगे, नॉर्मल फोर्स अपॉन एरिया। क्या लेंगे, normal force upon area. Normal force कौन सा है यहाँ पे अपना, नॉर्मल फोर्स अपना कौन सा है, एफ वन एफ टू है। तो अगर मैं यहाँ पे स्ट्रेस को, जो नॉर्मल स्ट्रेस होती है उसको सिग्मा से डिनोट करते हैं हम लोग इस तरह, है ना। तो मैं पहली स्ट्रेस की बात कर दूं इसकी एफ वन फोर्स के कारण, तो sigma one equal to force F one. Area कौन सा लूंगा मैं यहाँ पे, एरिया कौन सा लिया जाना चाहिए, ये वाला लिया जाना चाहिए क्या, नहीं, क्योंकि जिस सरफेस पे फोर्स काम कर रहा है वही एरिया लिया जाएगा। तो एरिया कौन सा लिया जाएगा, दिस इंटू दिस, यानी बी इंटू एच, क्योंकि ये टेंसाइल है, इस वजह से हम, हम किस कैसा लेंगे इसको, पॉजिटिव। अगर मैं सिग्मा टू की बात कर देता हूँ, सिग्मा टू की बात कर देता हूँ, तो फोर्स कौन सा है यहाँ पे, एफ टू। उसकी डायरेक्शन किधर है, डायरेक्शन है इसके अंदर की ओर, अंदर की ओर यानी कंप्रेसिव, इस वजह से हम इसको क्या लेंगे, नेगेटिव। और एरिया जिस पे वो काम कर रहा है, एरिया किस पे काम कर रहा है, इस पे काम कर रहा है, यानी एल इंटू दिस, ये किसकी क्या है, इसकी हाइट है, हाइट कितनी है, एच, यानी कि एल एच। तो ये होगी नॉर्मल स्ट्रेस। ओके, ये पॉजिटिव है क्योंकि टेंसाइल फोर्स लग रहा है, ये नेगेटिव है क्योंकि कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है। नॉर्मल यानी कि दोनों 90 डिग्री पे लग रहे हैं। और शेयर फोर्स के कारण कौन सी स्ट्रेस जनरेट हुई होगी, शेयर स्ट्रेस। तो शेयर स्ट्रेस के बारे में बात करते हैं अब हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं शेयर स्ट्रेस के बारे में। शेयर स्ट्रेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो शेयर स्ट्रेस को हम डिनोट करते हैं टाउ से। ओके, शेयर स्ट्रेस क्या होती है, शेयर स्ट्रेस को tau is equal to shear force upon area, ठीक है, शेयर फोर्स बाय एरिया, जिस एरिया पे वो काम कर रहा है। शेयर फोर्स कौन सा अपना, F three, F three. Okay, area किस पे काम कर रहा है, इस एरिया पे काम कर रहा है। ओके, तो ये एरिया क्या है, दिस इंटू दिस, तो ये क्या लंबाई इसकी, तो एल, ये क्या चौड़ाई, चौड़ाई कितनी है, बी, तो क्या हो गया अपॉन एल इंटू बी, तो ये हो गया इसकी शेयर स्ट्रेस। ओके, अब एक स्ट्रेस और होती है जिसको हम लोग बोलते हैं बेंडिंग स्ट्रेस। एक स्ट्रेस और होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेंडिंग स्ट्रेस। इसको क्या हम, हम लोग बोलते हैं, बेंडिंग स्ट्रेस। बेंडिंग यानी बेंड, सीधे समझ में आ रहा है, बेंड यानी बॉडी बेंड होगी तो उसके कारण जो स्ट्रेस जनरेट होगी। एग्जाम्पल के लिए मैं इसको बेंड करता हूँ, मैं इसको बेंड कर रहा हूँ तो नीचे का हिस्सा तो इसका दब रहा है, ठीक है, उस पर कहीं कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है, और ऊपर का हिस्सा क्या है, बढ़ रहा है, खींच रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है, बीम ले लेता हूँ और उस पर फोर्स लगाता हूँ इस तरह, तो ये इस तरह मूव कर जाएगी, ओके, इस तरह बढ़ जाएगी, नीचे का हिस्सा बढ़ जाएगा, ऊपर का हिस्सा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये बढ़ क्यों रहा है, क्योंकि इसमें क्या होगा, टेंसाइल स्ट्रेस लग रही होगी, ठीक है, बाहर की ओर। और इस लेयर की बात करूं तो इस पर कैसी लग रही होगी, कंप्रेसिव लग रही होगी, है ना, क्योंकि टेंडेंसी तो एक ही है, 90 डिग्री पे ये भी काम कर रहा है भाई, 90 डिग्री पे ये भी काम कर रहा है, यानी कि ये कौन सी स्ट्रेस हो गई, नॉर्मल ही हो गई ये, ये नॉर्मल स्ट्रेस ही तो हो गई अपनी, क्योंकि ये 90 डिग्री पे काम कर रही है प्लेन से, ओके। और नॉर्मल स्ट्रेस कौन सी होती है अपनी, टेंसाइल फोर्स का टेंसाइल हो सकती है, कंप्रेसिव फोर्स का कंप्रेसिव हो सकती है। तो, तो बेंडिंग स्ट्रेस कुछ नहीं होती, जो टेंसाइल स्ट्रेस होती है, जो अपनी नॉर्मल स्ट्रेस होती है, वही बेंडिंग स्ट्रेसेस होती हैं, ठीक है। ये टेंसाइल भी हो सकती है और कंप्रेसिव भी हो सकती है। तो ये हो गया अपना कंप्लीट स्ट्रेस और फोर्स के बारे में। अब हम पढ़ेंगे किसके बारे में, स्ट्रेन के बारे में। तो पहली स्ट्रेन होती है अपनी नॉर्मल, लॉन्गिट्यूडिनल या फिर लीनियर स्ट्रेन, ओके। तो पहली स्ट्रेन कौन सी होती है, नॉर्मल, लॉन्गिट्यूडिनल या फिर लीनियर, ओके। अब मैं एग्जांपल के लिए एक बॉडी मान लेते हैं हम लोग, ये नॉर्मल फोर्स के कारण लगी होगी, ये एफ वन फोर्स लगाया मैंने, यहाँ भी एफ वन फोर्स लगाया मैंने, इसकी लंबाई बढ़ के कितनी हो गई, इसकी लंबाई बढ़ के एल थी और मैंने मान लिया बढ़ के कितनी हो गई, L plus delta L, L plus delta L हो गई। हम लोग कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ एक ही बॉडी के बारे में पढ़ रहे हैं बस। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल स्ट्रेस जनरेट हुई थी, सेम यही था, इस तरह स्ट्रेस लग रही थी, वो डायग्राम बार बार बनाना पड़ता है बोर्ड की साइज की वजह से, ओके। तो यहाँ पे कौन सी स्ट्रेन हो गई अपनी, नॉर्मल, ठीक है, या फिर लॉन्गिट्यूडनल बोलते हैं, एप्सिलॉन एल से दिखाते हैं। स्ट्रेन क्या होती है, change in dimension upon original dimension. तो यहाँ पे लंबाई में चेंज हो रहा है तो change in length upon original length बोलेंगे यहाँ पे हम लोग, change in length upon original length. Change कितना हुआ है, delta L, delta L. Original कितनी है, एल बाय एल। ओके, अब इसकी कुछ हाइट भी रही होगी, तो इसकी हाइट हमने मान ली कि पहले इसकी हाइट थी एच और इसकी अब हाइट कितनी रह गई है, एच, क्योंकि लंबाई बढ़ी तो हाइट कम होगी, तो डेल्टा माइनस डेल्टा एच मान लिया। तो फोर्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो स्ट्रेन होती है उसको बोलते हैं हम लोग लेटरल स्ट्रेन। क्या बोलते हैं, लेटरल स्ट्रेन। कैसे पता करेंगे लेटरल स्ट्रेन को? फोर्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स इधर काम कर रहा है तो इस डायरेक्शन में जो स्ट्रेन होगी वो कौन सी होगी, लेटरल। अगर फोर्स इस तरह काम करता तो इस डायरेक्शन में जो स्ट्रेन होती वो लेटरल होती। ओके, उससे कोई मतलब नहीं है, हमें फोर्स की डायरेक्शन में जो काम करेगी इसको हम लिखते थे कौन सी होती है, direction of force, direction of force, force की डायरेक्शन। और ये क्या होती है, परपेंडिकुलर का साइन है, perpendicular to force direction. Okay, तो ये क्या होता है, चेंजिंग डायमेंशन, कि यहाँ भी डायमेंशन लेंथ ही है। ओके, जहाँ थिकनेस ली जाएगी। ओके, तो चेंजिंग डायमेंशन कितना हुआ, चेंज हुआ डेल्टा एच का माइनस डेल्टा एच अपन ओरिजिनल कितनी थी, एच, एच। यहाँ पे माइनस क्या शो कर रहा है, माइनस शो कर रहा है रिडक्शन, ठीक है, कमी हो रही है। ओके, यहाँ प्लस था तो प्लस का मतलब क्या था, प्लस का मतलब था एलोंगेशन, बढ़ रही है, है ना, प्लस का मतलब है एलोंगेशन, बढ़ रही है। इसको हम जब फॉर्मूले में पुट करेंगे तो नेगेटिव नहीं लेंगे, पॉजिटिव लेंगे, क्योंकि हम इसको मोड लगा के रखते हैं। मोड का मतलब जो भी नेगेटिव वैल्यू होगी वो पॉजिटिव में ही ली जाएगी। अब इन दोनों को मिला के एक फॉर्मूला बनता है, इन दोनों को मिला के एक फॉर्मूला बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं, अभी हम नॉर्मल फोर्स के बारे में बात कर रहे हैं, हमने नॉर्मल फोर्स ही लगाया, ध्यान रखना, हमने नॉर्मल फोर्स लगाया, नॉर्मल फोर्स के कारण दो स्ट्रेस स्ट्रेन जनरेट हो गई, नॉर्मल स्ट्रेन और लेटरल स्ट्रेन, और स्ट्रेस कितनी जनरेट हुई, एक नॉर्मल स्ट्रेस। ओके, अब मैं एक इन दोनों से बन के एक फॉर्मूला बनता है, तीसरा फॉर्मूला, उसके बारे में पढ़ते हैं अभी हम लोग। इसको बोलते हैं हम लोग पॉइजन्स रेशियो, इसको शो करते हैं हम लोग म्यू से। ओके, म्यू से। इसका फॉर्मूला होता है आपका lateral strain upon longitudinal strain. Lateral strain का मतलब क्या है, लेटरल यानी कि जो फोर्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। यहाँ लेटरल कौन सी हुई, हमने इसको मान लिया इसको मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे, इसको मान लीजिए हमने सिग्मा वन एप्सिलॉन वन, इसको एप्सिलॉन टू मान लेते हैं। तो लेटरल स्ट्रेन कितनी होगी अपनी यहाँ पे, एप्सिलॉन टू, और लॉन्गिट्यूडनल कितनी थी, एप्सिलॉन वन। ओके, और इसको हम यहाँ नेगेटिव साइन से शो करते हैं। ओके, नेगेटिव साइन का मतलब यही है क्योंकि यहाँ पे जो क्या रिडक्शन हो रहा है, रिडक्शन किसका हो रहा है, थिकनेस का रिडक्शन हो रहा है। अब स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि स्ट्रेन हम तीन चीज़ों में पढ़ेंगे, एक तो लेंथ पे, एक थिकनेस पे, एक वॉल्यूम पे, एरिया पे नहीं पढ़ते हम लोग। ओके, तो अभी नॉर्मल फोर्स के कारण नॉर्मल स्ट्रेस और दो स्ट्रेन जनरेट हुई, नॉर्मल स्ट्रेन और लेटरल स्ट्रेन, और इन दोनों को मिला के कॉम्बिनेशन बना जिसको हम लोग बोलते हैं पॉइजन रेशियो। पॉइजन रेशियो की रेंज होती है, वो रेंज ध्यान रखनी है आपको। म्यू की रेंज होती है आपकी जीरो से लेके जीरो पॉइंट फाइव तक। जो आपकी जीरो होती है वो होती है आपकी कॉर्क की। एग्जाम में पूछा जाता है कि कॉर्क की पॉइजन रेशियो वैल्यू कितनी होती है, वो होती है जीरो। और ये इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है कि जीरो किस वैल्यू, किस चीज़ की पॉइजन रेशियो वैल्यू होती है, तो वो आपको देखना है कॉर्क। और जीरो पॉइंट फाइव किसकी होती है, रबर की। कॉन्सेप्ट एक ही होता है, एग्जाम में किसी तरह के कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके, ये कैसा होता है, इनकम्प्रेसिबल। आपसे रबर ना बोल के इनकम्प्रेसिबल बोल सकता है क्वेश्चन में, आपसे रबड़ ना बोल के ये बोल सकता है कि इनकम्प्रेसिबल मटेरियल की पॉइजन रेशियो वैल्यू कितनी हो सकती है, तो आपको आंसर लगाना है जीरो पॉइंट फाइव। ओके, इसके बारे में डिटेल में हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे अभी पॉइजन रेशियो के बारे में अभी। और अब, अब हो गया हमारा नॉर्मल फोर्स के कारण। ओके, अब बात करते हैं हम लोग शेयर स्ट्रेस के कारण। जो शेयर फोर्स लगा था उसके कारण शेयर स्ट्रेस हुई, लेकिन शेयर स्ट्रेन भी होगी। तब पढ़ते हैं हम लोग शेयर स्ट्रेन के बारे में। अगर मैं किसी बॉडी को, बॉडी इस तरह है, फिक्स है नीचे से, ओके, और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एक फोर्स लगा देता हूँ एफ, शेयर फोर्स लगा दिया, तो क्या होगी, बॉडी इस तरह मूव हो जाएगी। जैसे जेली होती है, जेली आप उसको इस तरह हिलाते हो तो वो नीचे से फिक्स रहती है, लेकिन ऊपर का हिस्सा उसका डिफॉर्म हो जाता है। तो डिफॉर्म किस तरह हो जाता है, कुछ इस तरह, ठीक है, ऐसी शेप हो जाएगी। और जितना ये एंगल बनेगा नया, ये एंगल बनेगा फाई, इसी को शेयर स्ट्रेन कहते हैं। तो एप्सिलॉन एस से शो करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, फाई। ओके, तो शेयर फोर्स के कारण कौन सी स्ट्रेन हो गई, सॉरी ये स्ट्रेन होगा यहाँ पे। ओके, तो ये कौन सी स्ट्रेन हो गई, शेयर स्ट्रेन हो गई यहाँ पे, है ना। ये इसको हम लोग एंगल के टर्म में मेजर करते हैं। पांचवी होती है वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, इसको एप्सिलॉन वी बोलते हैं। ओके, एग्जाम्पल से समझते हैं इसको कि अगर कोई बॉडी है थ्री डी, इस तरह मान लिया हमने थ्री डी बॉडी है कोई, ओके, इस पर फोर्स लग रहे हैं। फोर्स कैसे लग रहे हैं? इस डायरेक्शन में लग रहा है अपना एफ वन, इस डायरेक्शन में लग रहा है हमारा, इस डायरेक्शन में लग रहा है एफ टू, इस डायरेक्शन में लग रहा है एफ थ्री। ओके, इस तरह एफ थ्री यहाँ से भी लगेगा, एफ वन यहाँ से भी लगेगा और एफ टू इधर से भी लगेगा, क्योंकि इंजिंग अबाउट बैलेंस, ठीक है, बैलेंस के बारे में पूरी इंजिंग आपको बैलेंस करके रखनी पड़ती हैं चीज़ें। ओके, तो उस तरह फोर्स लगेगा, तो तीनों डायरेक्शन में फोर्स लगेंगे तो तीनों डायरेक्शन में स्ट्रेन जनरेट होगी। तो मैंने मान लिया कि एक्स डायरेक्शन में स्ट्रेन है, वो मैंने मान ली समीशन एक्स। इस तरह वाई डायरेक्शन में कितनी मान ली मैंने, epsilon Y, epsilon A sorry, Z direction में क्या मान ली मैंने, एप्सिलॉन जेड। ओके, तो ये मान लिया। तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन कितना होगा, जितना भी बदलाव हुआ होगा तीनों डायरेक्शन में के समीशन के बराबर होगा। तो जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन होती है वो बराबर किसके होती है, strain in X direction plus strain in Y direction plus strain in Z direction. Okay, तो ये वाली डायरेक्शन अपनी, अपनी कौन सी होती है, एक्स, ये कौन सी होती है, वाई, ये कौन सी होती है, जेड। इस डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लग रहे हैं हम लोग, हमारे इस डायरेक्शन में लग रहे हैं एफ वन, इस डायरेक्शन में लग रहा है एफ टू, इस डायरेक्शन में लग रहे हैं एफ थ्री। और साथ ही साथ इसका एक फॉर्मूला और होता है, change in volume upon original volume, और इक्वल टू होता है one minus two mu into sigma X plus sigma Y plus sigma Z bracket में अपॉन ई। ई क्या है, ई आपका यंग मॉडुलस। ओके, ई क्या आपका, ई है यंग मॉडुलस। तो ये पूरा था स्ट्रेन का टॉपिक। अब क्विक रिवीजन लेते हैं पूरे चैप्टर का कि आज हम लोगों ने क्या पढ़ा। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना। अगर आप चाहते हो कि आप UPSSSC JE की, UPSSSC JE की बेसिक से लेके एडवांस तक की प्रिपरेशन करें, वो भी फ्री में। ओके, वो भी फ्री में, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल के घंटे का आइकन को भी दबा देना, क्योंकि हर लेक्चर में दो टाइप के लेक्चर होंगे। पहले लेक्चर में आपको आप क्या मिलेगा, आपको पूरा क्वेरीज मिलेंगी, जितने भी आप क्वेरीज चाहते हैं, यानी कि जैसे अभी ये लेक्चर हो गया, इस लेक्चर के बाद दूसरे लेक्चर में आपको क्या मिलेगा, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, ठीक है, पहले लेक्चर में आपको बेसिक्स मिलेंगे टॉपिक के, दूसरे लेक्चर में आपको ऑब्जेक्टिव सॉल्व क्वेश्चन मिलेंगे। यानी दूसरे लेक्चर में हम लोग क्या कराएंगे, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है उन सबको इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करवाएंगे, जिससे आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सब क्लियर हो जाएं। और आप लोग भी घर पे जो भी बुक है आपके पास उसके क्वेश्चन आप लगाते रहिए, जिससे आपकी भी प्रैक्टिस होती रहे। और आपका इस वीडियो में अभी भी कोई डाउट है इस टॉपिक को लेकर तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और मेक श्योर कि आप इस चैनल को subscribe करें और बेल के घंटे का आइकन को दबा दें और अपनों के दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, जिससे हम लोग मोटिवेट होंगे और आपके लिए ऐसे लेक्चर और रिकॉर्ड करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, वंदे।